हाई फ्रेंड्स वालकम टू माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपको जी सिखाऊंगा कि आप कैसे काइन मास्टर के तुरू दो या दो से ज्यादा वीडियो को कंबाइन कर सकते हो और उन पर इफेक्ट लगा सकते हो तो दोस्तों अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब क कर लो तो आई यह सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं काइन मास्टर ओपन करें मैंने इस वीडियो सेलेक्ट की स्क्रीन साइज लिया इसके बाद मैं अपनी गैलरी से एक दो वीडियो इंपोर्ट कर लूँगा आप कोई भी वीडियो इंपोर्ट कर सकते हो इसको आप कि अब वीडियो को ठीक है उसके बाद मैं वीडियो के लास्ट पर जाओंगा एक क्लिप के फस्ट क्लिप के अग्या प्लस साइन देख रहे हो प्लस साइन के एक साइड लेट साइड एक वीडियो राइट साइड दूसरी वीडियो है एधेख विडियर में कमबाइन हो गई है प्लस पे क्लिक करके मैं इफेक्त्स लगाँंगा अभी एधेखो अ प्रेजंटिशन अलग-अलग तरीके के इंफेक्टस में कि बढ़िया बढ़िया एफेक्ट्स है आप वाट्सएप के स्टेटस भी ऐसे बना सकते हो टिक टॉक की वीडियो भी एडिट कर सकते हो मुल्टिपल टिक टॉक वीडियो भी कंबाइन कर सकते हो देखो मैंने टेक्स्ट इफेक्ट भी है इसमें मैंने टेक्स लेकुंगा कुछ वालकॉम वालकॉम गाइस यह देखो यह देखो जब वीडियो चेंज होती है तो ऐसे है टेक्र यह है इसमें देखो वीडियो की आसमें की आपच्छन निचे रोटेट की आपच्छन कैसे मर्जी मैं वीडियो को साट कर सकता हूं शायद मिरस दूबार रोटेक्ट ओगी 2k अ में में दूब आरब रोटेट करनी सही है करनी पड़ेगी रोटेट में गया मैं रोटेट में जाके येस अब सीधी है जो वीडियो चेंज होती है तो ऐसा आप उटाता है आप कोई भी फैक्ट लगा सकते हूं ऐसे मैं इसको आके पीछे करके देख सकता हूं अब भी में और एफेक्ट लगाँ गया इस पर क्लिप ग्राफिक में जाके टेक्स और भी खाफिक पर आप जो बिल्ट इन आते हैं काइन मास्टर में जो को डबल टेक्स्ट के ऑप्शन्स पिया है पहले टेक्स एंटर किया सब्सक्त ओर टेक्स अड़ी ओड साइचे अचर्मv करें करें ग्राफिक में भी में इसको आता हैं इसको जब्सक्रा जूंवियर य३र्ट टेक्स सब्सक्राइंग्का आंटार्ट साथ सकता हूं कि कहां तक यह है क्लिप ग्राफ मिंग जाकर वीडियो के लास्ट पर गया यह लो बार को मैं ट्रैक करके आगे ले गया फिर मैं इसको थोड़ी से आगे कर दो कि यहां तक काफी फ्लेक्सिबल है दोस्तों यह काइन राज़ा दोस्तों यह देखो यह देखो जब अगली वीडियो आती है तो इफेक्ट पहली लगा हुआ था इसके बाद मैं आपको वीडियो ट्रिम करनी रिमॉव करनी सखाऊंगा कैसे हम लेफ्ट और राइट से वीडियो को रिमॉव कर सकते हैं यह देखिए रेंबो के नीचे एक अबजेक्ट मेर से गलती से शूट हो गया मैं इसको निकालना जाता हूँ तो आईए देखते हैं कैसे निकालूगा मैं सबसे पहले मैंने लेयर स्लेक्ट करी लेयर स्लेक्ट करने को बाद ट्रिम की आप्शन में गया लेफ्ट रेंगर लेफ्ट की वीडियो अलंग अलंग स्प्रिट होगी तो मैं लेफ्ट की भी Bonko सकता हूं राइट की भी Bonko सकता हूं इस वीडियो में क्लिप ग्राफिक का एफेक्ट लगवा है आई इसको नन कर देते हैं एक बार पहले क्लिप ग्राफिक में जाके नन की ऑप्शन क्लिप ग्राफिक का एफेक्ट हट गया और मैं देखो वीडियो ट्रिम करूंगा अब भी लेए स्लेक्ट की ट्रिम में गया ट्रिम टु लेफ्ट लेफ्ट वाले मैंने रिमोव कर दी क्योंकि पहले स्प्रिट की हुई थी यह देखे अभी दूसरी वीडियो श्राट होगी वो अब्जेक्ट रिमोव हो गया रिमोव के नीचे जो आ रहा था यह देखो तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलना मेरा चैनल थैंक यू ओर वाइट